गाइस एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप ऐसा वीडियो कैसे बना सकते हो जिसमें कि पहले तो चैटिंग है, उसके बाद जो है स्टोरी का कुछ आता है गाने के लिरिक्स के हिसाब से। तो आपने तो वीडियो देखा ही, आपको समझ में आ गया होगा। तो देखो इस वीडियो को बनाना बहुत आसान है। इसके लिए आपको ये जो चैटिंग वाला जो फुटेज है ना, इसका ज़रूरत पड़ेगा। तो मैंने इसे एडिट कर दिया है और अपलोड कर दिया अपने टेलीग्राम चैनल पे। अगर आपने मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम पे जाकर raj tech zone सर्च करोगे, मेरा टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, उसे ज्वाइन कर सकते हो और इस फुटेज को डाउनलोड कर सकते हो। और उसका इसके बैकग्राउंड में जो गाना चलता है वो गाना को भी मैंने अपलोड कर दिया अपने टेलीग्राम चैनल पे। और इसके बाद आपको चार फोटो का ज़रूरत पड़ेगा। आप चाहें तो अपना फ़ोटो लगा सकते हो, किसी दोस्त यार का लगा सकते हो या किसी हीरो हीरोइन एक्टर एक्टर्स की लगा सकते हो। और उसके बाद एडिट करेंगे हम इसे V N video editor application पे। और साथ ही आपको एक और ऐप का ज़रूरत पड़ेगा जिसका नाम है पिक्सल लैब। तो दोनों एप्लीकेशन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, या आप चाहें तो दोनों को प्ले स्टोर से भी इंस्टॉल कर सकते हो। और चलो बिना देरी के सीधे एडिटिंग की तरफ चलते हैं और आपको एडिट करके बताते हैं कि ऐसा वीडियो आखिर आप कैसे बना सकते हो। सबसे पहले इस वी एन ऐप को ओपन करना है, फिर प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके न्यू प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ से उस फुटेज को लेना है जिसमें चैटिंग होती है। तो इस फुटेज को लेके हम यहाँ इस एरो पे क्लिक कर देते हैं तो कुछ इस तरह से ये आ जाएगा। इसके लास्ट में आपको एक ब्लैक इनपुट टाइटल मिलेगा, इसे डिलीट करना है तो इसके ऊपर क्लिक करके कर देते हैं डिलीट। अब इसके शुरू में आपको आना है और ये जो गोल सर्किल दिखाई दे रहा है इसके बीच में आपको आपका खुद का फ़ोटो लगाना है। इससे पता चलेगा कि आप ही का प्रोफाइल है, ठीक है। तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके वीडियो या फोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इस फोटो वाले पे क्लिक करके आपको कोई एक फ़ोटो चूज़ करना है जिसे आप प्रोफाइल पिक के तौर पे लगाना चाहते हो। तो हम यहाँ से इस फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेते हैं। फिर सबसे लास्ट में इधर की तरफ आओगे तो यहाँ मास्क का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना। फिर ये रेडियल का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक कर दोगे तो ये आपका फ़ोटो जो है वो राउंड यानी कि गोल हो जाएगा। इस डबल एरो की सहायता से इसे बड़ा या छोटा कर सकते हो, तो जितना बड़ा आप रखना चाहते हो उतना बड़ा रखना और ओके कर देना। फिर इस एरो की सहायता से छोटा बड़ा ऐसे कर सकते हो, तो ऐसे छोटा करके और इसके बीच में ऐसे आपको फिट कर देना है, ठीक है। तो आप अच्छे से फिट करना, मैं आपको बस बता रहा हूँ। फिर इसके ऊपर क्लिक करके इस एरो को पकड़ के थोड़ा सा इधर की तरफ ले जाना है आपको, करीब नौ चौंतीस टाइम जो है इसका नौ चौंतीस या नौ पैंतीस तक रखना है, तो नौ चौंतीस तक ही रखना है। इधर के पार्ट को डिलीट करना है तो उसके लिए स्प्लिट कर दो और इसे कर दो यहाँ पे डिलीट, ओके। फिर शुरू में आपको आना है, ये जो सेकेंड ऑप्शन है टेक्स्ट वाला, इसके ऊपर क्लिक करना है। फिर इस टेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे स्टैंडर्ड पे क्लिक करके और आपको आपका प्रोफाइल का नाम लिखना है। जैसे मेरा इंस्टाग्राम का प्रोफाइल नेम है मुर्शिद आर टी जेड, तो आपको भी ऐसे कुछ लिख लेना है। फिर इस डबल ए वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप इसका जो है फ़ॉन्ट को चेंज कर सकते हो। तो आपको जो भी अच्छा फ़ॉन्ट लगे वो रख लेना। फिर ऐसे बड़ा करके थोड़ा सा और इसे इसके बगल में ऐसे फिट कर देना है ताकि ऐसा लगना चाहिए कि आपका प्रोफाइल का है। फिर ओके कर देना है। ओके, और इस टेक्स्ट को भी यानी कि प्रोफाइल नेम को भी इस फ़ोटो के बराबर में रखना है। जितना बड़ा आपका ये फ़ोटो है उतना ही दूर तक रखना है। तो एक्स्ट्रा पार्ट अगर हो जाता है तो इधर इसे कट कर देना है। प्रोफाइल फ़ोटो और प्रोफाइल नेम लिख लेने के बाद आपको अब अपना फ़ोटो एडिट करना है, लिरिक्स डालना है फ़ोटो के ऊपर। तो इसके लिए टैब को चेंज करके और पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन करो। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। इस न्यू टेक्स्ट को डिलीट कर देना है, तो उसके लिए इस डिलीट वाले आइकन पे क्लिक करके ओके कर दोगे, वो डिलीट हो जाएगा। फिर यहाँ थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, इमेज साइज के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ 1280 लिखा हुआ है तो इसे 720 कर देना है, 720, और यहाँ पे ओके कर देना है। इससे क्या होगा कि कुछ इस तरह से नाइन इंटू सिक्सटीन का रेशियो में ये बन जाएगा। फिर इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है और, और यहाँ पे फ्रॉम गैलरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपके प्रोफाइल में ये लेके आ जाएगा। यहाँ से आपको वो फ़ोटो सेलेक्ट करना है जिस पे आप लिरिक्स लिखना चाहते हो। तो मैं आपको एक फ़ोटो बना के बता रहा हूँ, आपको तीन फ़ोटो खुद से बनानी है। तो इस फ़ोटो को हम सिलेक्ट करते हैं, फिर इस पे ओके कर दो और इधर की तरफ उधर की तरफ फ़ोटो को ऐसे कर सकते हो। तो यहाँ पे देखो कोने में एक डॉट है, तो इसे ऐसे खींचोगे ना तो फ़ोटो आपका बड़ा होगा। तो आप ऐसे करके खींच के इसे फिट कर लेना स्क्रीन पे। देख सकते हो मैंने इसे फिट कर लिया। अब यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, फिर टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ न्यू टेक्स्ट आपको मिलेगा। इसे भी कहीं भी खिसका कर ले जा सकते हो। इसके ऊपर डबल क्लिक करोगे इस न्यू टेक्स्ट पे तो एडिट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो इसके ऊपर डबल क्लिक करते हैं तो देखो यहाँ एडिट करने का ऑप्शन है। तो न्यू टेक्स्ट को सबसे पहले यहाँ से डिलीट कर देते हैं। अब हमें गाने का फर्स्ट बोल लिखना है, यानी कि फर्स्ट लिरिक्स को यहाँ पे लिखना है। तो फर्स्ट लिरिक्स कुछ इस तरह से था, kisi shayar ki gazal। तो यहाँ पे हम लिखते हैं kisi shayar ki gazal, ठीक है। इसमें आप चाहे तो इमोजी डाल सकते हो, जैसे गज़ल के बगल में आप क्या कर सकते हो कि कुछ इमोजी टाइप का लगा सकते हो ताकि देखने में बढ़िया लगे। तो अगर आपको इमोजी लगाना है तो लगा सकते हो, अगर नहीं लगाना तो नहीं लगा सकते, ये पर्सनल मामला है, इसमें हम क्या बोल सकते हैं। तो यहाँ से जो है मैं एक इमोजी टाइप का सिलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ, गज़ल टाइप का लगता है। और किसी शायर, तो शायर के जगह पे किसी बंदे को घुसेड़ देते हैं, मतलब यहाँ पे, ताकि देखने में लगे कि वो शायर है। तो चलो मैं इसे डाल देता हूँ और ओके करता हूँ। तो कुछ इस तरह से ये आ गया है। तो इस वाले डॉट को ऐसे खींचोगे तो एक लाइन में ये आ जाएगा, डबल लाइन था। फिर इस वाले से छोटा बड़ा कर सकते हो, तो आपको ऐसे स्क्रीन पे फिट करना है और यहाँ पे उतना दिखाई नहीं दे रहा है तो इसका कलर वगैरह चेंज कर देते हैं। तो उसके लिए इस ए पे क्लिक करो और थोड़ा सा इधर आओगे तो कलर का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करके और यहाँ से आप ये येलो कलर सेलेक्ट कर लेना, ओके। उसके बाद यहाँ पे आप आओगे तो फॉन्ट आपको मिलेगा, या बी पे क्लिक करके इस पे क्लिक कर दोगे तो थोड़ा मोटा हो जाएगा। तो आप देख लेना कि आप मोटा करना चाहते हो या फॉन्ट चेंज करना चाहते हो, यहाँ से आके आप फॉन्ट भी चेंज कर सकते हो। तो चलो मैं इसे सेलेक्ट करके ओके करता हूँ। अब इसके बैकग्राउंड में आपको एक ब्लैक लगा देना है तो थोड़ा हाईलाइट हो जाएगा। तो यहाँ पे एक बैकग्राउंड का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करके इनेबल कर दोगे तो देखो इसके बैकग्राउंड में, टेक्स्ट के बैकग्राउंड में एक काला बैकग्राउंड आ चुका है। फिर लेफ्ट पैडिंग को ऐसे बढ़ा देना, राइट पैडिंग को भी थोड़ा बढ़ा देना। तो इस तरह से आपका जो है फ़ोटो के ऊपर सॉन्ग का फर्स्ट लाइन आ चुका है। अब इसे सेव करना है तो इस सेव पे क्लिक करो, सेव एज इमेज पे क्लिक करो और यहाँ कस्टम का ऑप्शन है डायमेंशन में, तो इसमें आप वेरी हाई या हाई करके और यहाँ पे सेव टू गैलरी कर दो। तो ये आपका एक फ़ोटो जो है वो सेव हो चुका है, यानी कि फर्स्ट लिरिक। अब आपको दूसरा लिरिक्स बनाना है तो मैं वो थोड़ा सा आपको बता दूँ। दूसरा लिरिक्स बनाने के लिए आपको उतना कुछ नहीं करना, इस फोटो पे क्लिक करके यहाँ से कर दो डिलीट और ओके, तो ये फ़ोटो डिलीट हो जाएगा। अब आपको फिर से प्लस पे क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करना है और इस बार दूसरे फ़ोटो को सिलेक्ट करना है। तो मैं दूसरा फ़ोटो सिलेक्ट करता हूँ, सेम जैसे उसे किया था, और ऐसे खींच के थोड़ा बड़ा करके और स्क्रीन पे फिट कर देते हैं। अब टेक्स्ट तो हमारे फ़ोटो के नीचे चला गया, उसे ऊपर लाने के लिए आपको ये लेयर का ऑप्शन नज़र आता है, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे वो टेक्स्ट है और इसके बगल में एक पेन का आइकन है एडिट का, इसके ऊपर क्लिक करके और इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो टेक्स्ट ऊपर आ जाएगा फ़ोटो के। फिर से इस पर क्लिक करके इसे हटा दो, यहाँ देख सकते हो। अब इसके ऊपर डबल क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप दूसरा वाला लाइन लिख सकते हो इसे डिलीट करके। तो दूसरा लाइन हमारा क्या था, जो दे रूह को सुकून के पल। तो यहाँ पे हम ऐसे लिख दे लिख सकते हैं, जो दे रूह रूह को सुकून के पल। इसमें भी इमोजी वगैरह आपको लगाना है तो लगा सकते हो, मैं फ़िलहाल नहीं लगा रहा। अब डबल लाइन आ गया है तो फिर से इसे क्लिक कर देंगे ऐसे, तो ये सिंगल लाइन में आ जाएगा और ऐसे फिट कर देना आपको फ़ोटो के ऊपर और इसे सेव कर देना है। इस तरह से आपको तीसरा लाइन, चौथा लाइन, मतलब अलग अलग फ़ोटो पे करके सेव कर लेना है। तो मैंने चारों फ़ोटो को कर लिया है। अब आपको यहाँ से फिर से आ जाना है आपका ये वी एन वीडियो एडिटर पे। उसके बाद इसके लास्ट में आपको जाना है, यहाँ एक दो प्लस का आइकन है, एक छोटा एक बड़ा, तो आपको बड़ा वाला प्लस पे क्लिक करना है, वीडियो या फोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, फिर फोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और यहाँ पे फोल्डर आपको मिलेगा, फोल्डर पे क्लिक कर लेना और आपको पिक्सल लैब का फोल्डर में सारा का सारा फ़ोटो मिल जाएगा। तो मैंने क्या किया था कि पहले बना के और दूसरे वाले फोल्डर में रख दिया है, तो मैं उस फोल्डर में चला जाता हूँ। तो मैंने इस फोल्डर में रखा है, तो इस पर क्लिक करते हैं तो मैं देखो मैंने चारों फोटो के ऊपर टेक्स्ट लगा लिया था। अब यहाँ पे आपने जैसे जैसे लिरिक्स बनाया था वैसे वैसे फ़ोटो को सिलेक्ट करना है। तो मैंने इसमें लिखा था kisi shayar ki gazal, फिर इसमें लिखा था जोदे सुकून के पल, और कोई मुझको यूँ मिला है जैसे बंजारे को घर। तो इस तरह से गाने के हिसाब से सेलेक्ट करके एरो पे क्लिक कर देना, तो देखो सारा का सारा फ़ोटो यहाँ पे आ चुका है। अब इसमें क्या करना है कि थोड़ा थोड़ा फ़ोटो का ऐसे बढ़ा दो, टाइमिंग को ऐसे, इस तरह से बढ़ा दो और जहाँ जहाँ मैं कट करूँगा वहाँ वहाँ आपको कट करना है, तो ऐसे बढ़ा दिया, ठीक है। अब इसके बैकग्राउंड में आपको साउंड लगाना है तो इसके शुरू में आ जाओ, यहाँ पे म्यूज़िक का आइकन है फर्स्ट में, इस पर क्लिक करो, म्यूज़िक पे क्लिक करो और उस वाले गाने को आपको सिलेक्ट करना है, बंजारे को घर, तो मैं इसे सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे मैं आपको टाइमिंग बताता हूँ, उस टाइमिंग पे आपको बीट लगाना है। तो यहाँ पे देखो म्यूज़िक बीट का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करो और उसके बाद आपको चले जाना है सीधे अट्ठारह डबल ज़ीरो पे। तो यहाँ पे टाइमिंग देख सकते हो, मैं चला जाता हूँ अट्ठारह डबल ज़ीरो पे। अठारह डबल ज़ीरो पे आने के बाद आपको ये वाले ऑप्शन पे एक बार क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको जाना है बाईस ज़ीरो सिक्स पे। बाईस ज़ीरो सिक्स पे आने के बाद फिर से एक बार क्लिक कर दो, फिर दो लिखा जाएगा। अब आपको जाना है छब्बीस पंद्रह पे, तो यहाँ पे देख सकते हो छब्बीस और पंद्रह पे, ठीक है। फिर इस पर क्लिक कर दो। तो इस तरह से आपको देखो टाइमिंग के हिसाब से बीट लगा लेनी है। पहला आपको लगाना है अठारह डबल ज़ीरो पे, दूसरा आपको लगाना है बाईस ज़ीरो छः पे और तीसरा आपको लगाना है छब्बीस पंद्रह पे। उसके बाद यहाँ पे ओके कर देना है, फिर ओके कर देना है। तो इसके बैकग्राउंड में जो है आपका ये साउंड आ जाएगा और बीट भी आ जाएगा। अब आपको क्या करना है गाइस कि ये जो फर्स्ट बीट है इसके ऊपर क्लिक करो और आपका ये फ़ोटो को जो है यहीं तक रखना है। तो इधर एक्स्ट्रा पार्ट हो जा रहा है तो इस पर क्लिक करके ऐसे चिपका दो इधर। फिर दूसरे वाले बीट पे आना है, इस वाले फोटोज को भी ऐसे चिपका देना है। फिर तीसरे बीट पे आना है, फिर इस फोटो को ऐसे चिपका देना है और सॉन्ग के लास्ट में आपको जाके और जितना आपका ये सॉन्ग है उतना तक इस फोटो को रखना है। तो इस तरह से देखो बीट के हिसाब से मेरा जो है फ़ोटो हो चुका है। अब इसमें थोड़ा सा आपको इफेक्ट लगाना है, बस आपका वीडियो रेडी। तो यहाँ प्लस का एक आइकन है, इसके ऊपर क्लिक करना और ये वाइट वाले पे क्लिक करोगे तो कुछ ऐसा इफेक्ट आएगा। आप देख लेना, आपको जो भी बढ़िया लगे उस वाले इफेक्ट को लगा सकते हो। तो मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि वाइट वाला सेलेक्ट कर लेना। तो जितना भी ये प्लस है सभी के ऊपर वाइट सेलेक्ट कर दो, इसमें भी वाइट सेलेक्ट कर दो और उसके बाद इसमें भी वाइट सेलेक्ट आपको कर देना है। तो फाइनली आपका वीडियो रेडी हो चुका है। अब आपको हम प्ले करके दिखाते हैं। तो यहाँ से चैटिंग चला, उसके बाद ये लोडिंग होगा। तो यहाँ पे लोडिंग हो रहा है। उसके बाद देखो अब गाने के हिसाब से आपका फ़ोटो आ जाएगा। तो यहाँ गाने के हिसाब से ये फ़ोटो आया, उसके बाद फिर चेंज हुआ। तो इस तरह से जो है इसे आप बना सकते हो, काफ़ी कमाल का देखने में लगता है। यहाँ पे चाहें तो आप और भी इफेक्ट डाल सकते हो, मतलब फ़ोटो के किसी भी पोजीशन पे आ जाओ, एफेक्ट्स पे क्लिक करके, और यहाँ से आप ऐसे हिलता डुलता भी कुछ लगा सकते हो। आप देख लेना आपको जो भी बढ़िया लगे, क्योंकि बहुत सारा इफेक्ट यहाँ पे है। तो आप फ़ोटो के किसी भी पोजीशन में जाके और इन सबको लगा सकते हो, तो थोड़ा और भी बेहतर लगेगा देखने में।
तो मैं जस्ट आपको बता रहा था, तो आप तो ऐसे भी काफ़ी होशियार हो ये सब करने में। तो देखो हो चुका है। अब इसे सेव करना है आपको, तो यहाँ पे एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे ओके कर देना है। फिर ये जो है एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही एक्सपोर्ट हो जाता है, इस वीडियो को आपको इंस्टाग्राम रील्स के उसी साउंड पे अपलोड करना है जिस साउंड पे इस तरह का वीडियो वायरल होता है। साउंड का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप क्लिक करके डायरेक्ट उस साउंड पे पहुंच सकते हो। सो गाइस, यही था आज का ट्यूटोरियल। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि ऐसा वीडियो आखिर बनाते कैसे हैं। अगर आपको ट्यूटोरियल समझ में आ गया तो एक लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, एक प्यारा सा कमेंट कीजिए। और हाँ, अगर आपको इंस्टाग्राम रील्स पे कोई भी वायरल वीडियो दिखे जिसका ट्यूटोरियल अगर आप चाहते हो हमसे, तो आप हमें उस वीडियो के नीचे टैग कर सकते हो। मेरा इंस्टाग्राम आईडी ये रहा, मुझे बस टैग कर देना, मैं उस वीडियो को देख लूँगा और उसका ट्यूटोरियल जल्दी ही अपलोड करने की कोशिश करूँगा अपने इस चैनल पे। और मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।